हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। Statutory Solution चैनल के इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो हमारी मोजिला के अंदर हम अपनी डी एस सी की सेटिंग कैसे करें, जिस वजह से आप अपनी आसानी से जो भी पीएफ रिलेटेड जो वर्क होते हैं, जैसे पी के वाई सी हो गया, आपका ट्रांसफ़र हो गया, या आपने फॉर्म फाइव हो गया, जो भी कोई जो डी एस सी रिलेटेड जो काम होते हैं वो आसानी से आप अप्रूव कर पाओ और जिस वजह से आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ये प्रॉब्लम है काफ़ी दिनों से चलती रहती है, कभी कुछ चेंजेस हो जाते हैं, कभी कुछ चेंजेस। मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, लेकिन उसमें कुछ चेंजेस हुए हैं जिस वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और आप आसानी से इस वीडियो के माध्यम से अपनी डी एस सी जावा और मोजिला के साथ सेटिंग करके अपने के वाई सी अप्रूव कर सकते हैं।
करेंगे कि आप अपने जो मोजिला की जो एज पर गवर्नमेंट पीएफ की जो ऑफिशियल है, उन्होंने जो ईपीएफओ की सेटिंग है कि आप मोजिला के साथ जावा सेटिंग्स और प्लस डीएससी ड्राइवर कैसे करें, जिस वजह से आप अपनी आसानी से केवाईसी अप्रूव कर पाओ। तो इस वीडियो में पूरा डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के अंत तक आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि जो डीएससी और मोजिला और जावा की क्या क्या सेटिंग है जो करनी मैंडेटरी है, जिस वजह से आपको आगे जाके आपको केवाईसी करने अप्रूव करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे मिलता है आपको ऐसे ही लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो। दोस्तों, मैंने ऑलरेडी हमारे टेलीग्राम पे ऑलरेडी इस पर दो या तीन वीडियो बना रखे हैं। जो एक वीडियो बनाया था मोजिला एंड जावा का, उसमें कुछ सेटिंग है जो पुरानी अब नए चेंजेस हो गए, तो वो पूरा इसमें डिस्कस करेंगे। अगर उसमें एक मैंने शॉर्टकट भी बताया था कि अगर आप क्रोम ब्राउजर के माध्यम से भी अप्रूव कर सकते हो, लेकिन एज पर उसमें कभी कभी प्रॉब्लम आ जाती है, जब एक से ज़्यादा आप डीएससी यूज़ नहीं कर पाते तो वहाँ पे कुछ ना कुछ उसमें प्रॉब्लम आती है। तो इस वजह से जो एज पर ईपीएफओ की तरह ऑथराइज है मोजिला पोर्टल के थ्रू, तो वो इसमें हम डिस्कस करेंगे जो आपका पूरा सेफ एंड सिक्योर है। तो मैंने ऑलरेडी हमारे जो Telegram Channal है, अगर अभी तक आपने Telegram Channal को फॉलो या सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि वहाँ पर मिलते हैं ऐसे ही अपडेट, जैसे नोटिफिकेशन या जो भी अपडेट्स आती है, कुछ भी एरर आता है तो वहाँ पे अपडेट दिया जाता है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, अगर लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है कि आप Compatable browser, तो आप इस पर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आपको जो मोजिला का ब्राउज़र डाउनलोडिंग करना है वो आपको लेके जाएगा। तो मोजिला का जो ब्राउज़र हमें चाहिए बयालीस वर्जन बत्तीस बिट में होना चाहिए। इसमें सिस्टम से कोई मतलब नहीं, आपका सिस्टम कोई भी हो, लेकिन जो मोजिला का वर्जन बयालीस बत्तीस बिट में होना चाहिए। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका डायरेक्ट डाउनलोडिंग हो जाएगा। तो ये हो गया फर्स्ट मोजिला करना है। फिर आपको करना है जावा। तो जावा पर जैसे क्लिक करोगे तो जावा का लेटेस्ट वर्जन चलेगा और इसमें बत्तीस बिट का ही वर्जन होना चाहिए। तो ये डायरेक्ट जावा की साइट पे लेके जाएगा। तो आपको इसमें करना है विंडोज ऑफलाइन पे आपको क्लिक करना है। जैसे डाउनलोडिंग होते हैं तो आपको जाना जहाँ डाउनलोडिंग ऑप्शंस पे, पहले आपको सबसे पहले क्लिक करना है फायरफॉक्स सेटअप पे। तो इसको आपको जैसे ही करोगे तो आपको इंस्टॉल पे आपको लेके जाएगा। फिर आपको फायरफॉक्स इंस्टॉल करने बोलेगा तो आपको इसमें येस सेलेक्ट कर लेना, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसमें आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं स्टैंडर्ड पे क्लिक करूँ, फिर आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। फिर फिर आप साथ साथ में आप जावा को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो फिर आपको फिनिश पे क्लिक कर देना। फिनिश पे क्लिक करते हैं हमारा जो मोजिला है वो इंस्टॉल हो चुका है। सबसे पहले आपको क्या करना है, मोजिला में आपको जैसे ओपन हो तो आपको थ्री डॉट पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। फिर आपको ऑप्शन पे जाना है।
ऑप्शन पे जाके एडवांस पे क्लिक करना है और अपडेट नेवर चेक कर देना है। ऑटोमेटिकली अपडेट वालों को जल्दी से जैसे ही आप ओपन करो सबसे पहले आपको ये सेटिंग करना है, नेवर चेक फॉर अपडेट। इस पर क्लिक करने का मतलब है कि आपका मोजिला है वो लेटेस्ट वर्जन में नहीं होगा, अपडेट नहीं होगा, जिस वजह से ये सेम वर्जन में रहेगा। क्योंकि बहुत सारे जो सिस्टम क्या होते हैं वो ऑटोमेटिक अपडेट बंद नहीं करते, जिस वजह से जैसे ही वो सेटिंग करते हैं वो उसी टाइम अपडेट इंस्टॉल करते ही वो चेंज हो जाता है। तो इस वजह से आपका सिस्टम में बार बार जावा की सेटिंग्स आती हैं। तो ये हमारा पहला रीजन है। तो यह हो गया। फिर आता है हमारा जावा। जावा को सेम आप इंस्टॉल कर लें, इस पर क्लिक करेंगे तो वो थर्टी टू बिट में, मैंने ऑलरेडी बताया थर्टी टू बिट में होना चाहिए, तो इसको इंस्टॉल पे लगा देते हैं। फिर आता है हमारा डी एस सी का ड्राइवर, इस पर क्लिक करें। आपके पास कौन सा डी एस सी ड्राइवर है वो आपको अपने सिस्टम में लगा देना। लगाने के बाद में आपको जाना है ड्राइवर में, जैसे कि मैं यहाँ पे जाता हूँ सी डी ड्राइव, तो यहाँ पे देखो ई पास सेटअप है, जैसे ई पास की है और किसी के पास वास डाटा का, तो वहाँ से वो डायरेक्ट अगर आप ओपन करोगे तो उसमें एप्लीकेशन सेटअप दिखेगा। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एप्लीकेशन रन करने का ट्राई करेगा। तो सभी में ये तीन सेटिंग हो गई हमारी, मोजिला, जावा और डी एस सी ड्राइवर, ये तीनों आपको इंस्टॉल करना है। अगर ये सिस्टम में इंस्टॉल नहीं होंगे तो आपका D S C Java setting काम नहीं करेगा। तो इस पर फिर आपको येस पे क्लिक कर देना है। लैंग्वेज इंग्लिश, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर लेना है। तो हमारा जावा भी इंस्टॉल हो रहा है, साथ में डी एस सी ड्राइवर भी इंस्टॉल हो रहा है। अब चलते हैं हम जो ई पी एफ ओ की वेब यूनिफाइड पोर्टल पे। तो सबसे पहले हमें सेटिंग्स, जैसे हमारा जावा रन हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो हमें कुछ सेटिंग करनी होती है मोजिला के अंदर, जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ऐसे ही मिलते रहेंगे आपको update. P F S I C जितने भी सिस्टम है उसके जितने भी अपडेट्स हैं वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से हम प्रोवाइड करते हैं। तो हमारा जावा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो बाद में क्या करना है, आपको यहाँ पे दो थ्री डॉट दे रहा है, इस पर आपको दोबारा क्लिक करना, फिर ऐड ऑन्स पे क्लिक करना है। जैसे आप ऐड ऑन्स पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे जावा दिखाई दे रहा है। अगर ये always Java T M platform S अगर ऑलवेज एक्टिव नहीं है तो इसको ऑलवेज एक्टिव करना है। ऑलवेज एक्टिव, फिर एक जावा है उसको ऐसा रहने देना जिसमें आपको ये रेड दिखाएगा, इसको कुछ चेंजेस नहीं करना, लेकिन इसमें आस्क टू एक्टिवेट कर देना है। कुछ सिस्टम ये नहीं मिलेगा तो ये सेटिंग अच्छे से चेक कर लें कि आपके यहाँ जावा की सेटिंग है या नहीं है। तो ये हो गया। फिर हमारा जाना पी एफ का ये ऑफिशियल साइट ओपन हो गया। फिर आपको देखो लॉक का निशान आएगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपको इस पर क्लिक करना है, फिर मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है, फिर परमिशन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखो जा जावा को अलाउ कर देना आपको, अगर नहीं है तो वो अलाउ ज़रूर करें। ये हमारा हो गया और हमारा D S C driver भी फाइनली इंस्टॉल हो चुका है। तो आपको फिर अपना जो पी एफ का कंपनी कोड है वो आपको डाल देना है, फिर साइन इन पे आपको क्लिक कर देना, फिर आपको क्लिक here pending D S C, जो भी आपकी कुछ पेंडिंग पड़ा है तो इस पर क्लिक करें। ऑनलाइन ट्रांसफ़र केस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करें, फिर आप इस पर क्लिक करें और फिर आपको अप्रूव डी एस सी पे क्लिक करें। जो भी कुछ प्रॉब्लम्स आएंगे तो इसमें पता चल जाएगा कि इसमें रन करेगा या नहीं करेगा। तो अगर आपका तो इसमें देखो अगर हमारा अगर मोजिला का अगर वर्जन ठीक है तो आपको इसमें पूरा ऐसे प्लीज़ वेट वर्किंग करने लग जाएगा। अगर, अगर आपका मोजिला का वर्जन ठीक नहीं होगा तो वो दिखाएगा कि this is version is not valid for this. तो हमारा आसानी से अप्रूव क्लेम हो रहा है।
तो इसके माध्यम से आप अगर आप इसमें एक सेटिंग और हमें करनी होती है वो आपको जावा कॉन्फ़िगर में आपको जाना होता है। कभी कभी आपका सिस्टम में जावा ब्लॉकिंग का सिस्टम भी आ सकता है, जब अप्रूव करोगे जावा ब्लॉक, तो वो इसके सेटिंग्स है जो हम इसमें मैं बताने वाला हूँ। कॉन्फ़िगर जावा में आपको क्लिक कर देना, फिर आपको सिक्योरिटी में जाना है, फिर आपको हाई इसमें एडिट साइट, देखो इसमें साइट ऑलरेडी डली हुई है, क्या करना आपको ई पी एफ ओ की साइट डाल देना, यूनिफाइड एम्प्लॉय पी डी एस, जो यहाँ से आप कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना, जिस वजह से आपका जो जावा ब्लॉक दिखाएगा वो एरर आपके पास नहीं आएगा। फिर इसमें ओके करके फिर आपको ओके कर देना। मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। तो इसमें जो भी प्रॉब्लम है डी एस रिलेटेड, इसमें फिर आपके पास कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और ऐसे ही आप अपने आसानी से के वाई सी आप अप्रूव कर पाएंगे। अगर इसके माध्यम से आपको प्रॉब्लम हो रही है तो हमारा जो सोरकी वाला जो वीडियो था जो क्रोम ब्राउज़र के माध्यम से अप्रूव होता है, वहाँ से भी आप अप्रूव कर सकते हैं। उसका मेरा कंपनी के पास से भी मेल आया था कि ये सबके लिए सेफ है, इसमें कोई चार्जेस नहीं देना जो डी एस सी यूज़ करते हैं, तो वो चार्ज पेड ना करें, उसको फ्री वाला वर्जन ही यूज़ करें, जिस वजह से आपको कोई प्रॉब्लम ना हो और आप फ्री से यूज़ कर पाएँ। फिर आपको ऐसा ऑप्शन दिखेगा, do you want to run this application, तो इसमें आपको रन पे क्लिक कर देना, फिर डी एस सी को सिलेक्ट कर लेना, जिसके नाम से डी एस सी उनको सर्च कर लें, फिर साइन पी डी एफ पे क्लिक कर लेना है, फिर don't block पे करना, अगर ब्लॉक कर दोगे तो आपकी डी एस सी ब्लॉक हो जाएगी। फिर आपको रन पे क्लिक करना है, फिर आपके जो डी एस सी के पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे इंटर कर देना, फिर आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो ऐसे आपके आसानी से जितने भी क्लेम है, के वाई सी हैं, सब अप्रूव हो जाएंगी। तो ये मैंने पूरा आपको प्रैक्टिकली लाइव दिखाया। फिर भी कोई डाउट होता है आपको कमेंट करके जरूर बताइए और हमारी ऑफिशियल मेल I D के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने साथ वालों को जरूर शेयर कीजिए जिनके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है। Thank you.